नमस्ते साथियों मैं सुरज छेत्री आप लोग सभी को फार्मिंग इंडिया यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूँ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें के अभी चनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसमें जो बैल आइकन है उसे भी प्रेस कर लीजिए ताकि सबसे पहले आप लोग को वीडियो का नोटिफिकर्शन मिल जाए आप लोग जितना भी मुर्गी पालन कीजिए अगर आप लोग मुर्गियों को सही समय में नहीं बेच पाते हैं तब आप लोग का ज्यादा मुनाफ़ा नहीं होता है या बहुत बार नुक्सान हो जाता है इसलिए सही समय में मुर्गियों को बेचना बहुत ही जरूरी है ये सभी बाते जानने के लिए ठंड और गर्मी ये दोनों मौसम में मुर्गी पालन करने के क्या-क्या फाइदे और क्या-क्या नुकसान है उसके बारे में हम बात करेंगे देखे साथियों अगर आप लोग ठन के जिनों में मुर्गी पालन शुरुआत करना चाहते हैं और उसके लिए अगर आप लोग एक दिन के चूजे खरीते हैं तब उस समय आप लोग को ज्यादा महिनट करना पड़ता है क्योंकि ठन के जिनों में ज्यादा ठन होने के कारण उस समय अगर आप लोग चूजों को सही टेंपरेचर मैंटीन करके ब्रूडिंग नहीं करते हैं तब चूजे ठन के बज़े से मर जाते हैं ठन के जिनों में मुर्गियों में बिमार भी ज्यादा आता है और उस समय अगर आप लोग मुर्गियों को अच्छे से देखभाल नहीं करते हैं तब मुर्गिया मर सकते हैं या आप लोग का नुक्सान भी हो सकता है ठन के जिनों में गाव घरों में 90% देशी मुर्गी बिमार के बज़े से मर जाते हैं जिसके कारण उस समय मुर्गियों का डिमान सबसे ज्यादा होता है और उसके कारण मुर्गियों का रेट भी उस समय बहुत ज्यादा हो जाता है और इस समय अगर आप लोग मुर्गियों क अच्छे से देखभाल करते हैं तो इस समय आप लोग देशी मुर्गी पालन करके एक अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हैं और मुर्गियों का डिमान सबसे ज्यादा होने के कारण मुर्गियों को सेल करने में भी आप लोग को कोई दिक्कत नहीं होता है और एक अच्छे दामों में आप लोग देशी मुर्गियों को सेल कर सकते हैं अब हम बात करेंगे कि ठन के दिनों में कौन से तारिक या कौन से महीने में हमें देशी मुर्गी पालन से ज्यादा मुनाफ़ा कमाई कर सके देशी मुर्गी पालन से अगर ज्यादा मुनाफ़ा कमाना है तो ठन के दिन मेंटेन करके बहुत ही अच्छी तरीके से देख भाल करना बहुत ही जरूरी है नहीं तो ठन के वज़े से चूजे मर सकते हैं और आप लोग का नुक्सान हो सकता है डिसमबर महिने के एक तारीक को अगर आप लोग एक दिन के देशी चूजे अपने फार्म में डालते हैं तो वो लगभग मार्च अप्रिल महिने में बेचने के लायक हो जाते हैं और मार्च अप्रिल महिने में देशी मुर्गियों का डिमान भी बहुत ज़्यादा होता है और उस समय उनका रेट भी बहुत ज़्यादा होता है क्योंकि मार्च अप्रिल महिने में देशी मुर्गियों में बहुत ज़्यादा बीमार आता है और बीमार के बज़े से बहुत स सारे मुर्गिया मर जाते हैं जिसके कारण देशी मुर्गियों का लेह जार छाहना होता है और ज्यार दिमाण होने के कारण उच्छे से देख भाल करें To be polite लायक बना देते हैं तो देशी गर्मियों के मौसम में मुर्गी पालन सुलवात करने का सबसे बड़ा फाइदा यह है कि उस समय गर्मी होने के कारण छोटे चोजो को बुरुडिंग करने के लिए जो टेंपरेचर चाहिए उसे मैंटेन करने के लिए ज्यादा दिक्कत नहीं होता है और गर्मियों के मौसम में मुर्गियों में बिमार भी बहुत ही कम आता है गर्मियों के दिनों में देशी मुर्गियों में बिमार कम होने के कारण उस समय लगभग सभी जगह में देशी मुर्गिया एवेलेबल होते हैं जिसके कारण देशी मुर्गियों का जो rate है वो थोड़ा कम हो जाता है अब बात करते हैं कि गर्मीयों के मौसम में अगर हमें मुर्गी पालन से ज्यादा मुनाफ़ा कमाना है तो कौन से तारिक या कौन से महिने में हमें मुर्गी पालन शुरुआत करना चाहिए गर्मियों के मौसम में अगर आप लोग देशी मुर्गी पालन से ज्यादा मुनाफ़ा कमाना चाहते हैं तो अगस्ट या सितंबर महिने के एक तारिक को अगर आप लोग अपने फार्म में एक दिन के चूजे डालते हैं तो वो लगभग डिसमबर या जनवरी में त्यार हो जाते हैं बेचने के लायक हो जाते हैं और उस समय क्रिस्मस या निवेर सेलिब्रेशन के लिए मुर्गियों का डिमान बहुत ज्यादा रहता है जिसके कारण उस समय मुर्गियों को बेच के आप लोग एक अच्छा मुनाफ़ा कमाई कर सकते हैं देशी मुर्गी पारण से आप लोग कितना मुनाफ़ा कमाएंगे वो बहुत हद तक आप लोगोंने कौन से समय में देशी मुर्गी पारण शुरुआत किया है उसके उपर निर्भर करता है और एक बात साथियो अगर आप लोग 50 या 100 देशी मुर्गियों से शुरुआत करन नहीं होता है तो साथियो यही थे कुछ जानकारी जो मैंने आप लोग के सच सेयर किया और अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आया और वीडियो जे कुछ सीखने को मिला तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करना और दोस्तों के साथ और अपने परिवार के साथ वी